नमस्कार दोस्तों, आपको आज जानकारी दूंगा कर्क राशि के लिए धन दौलत की क्या स्थिति रहेगी, 2024 की क्या रहेगी, क्या आपको वाकई पैसा आएगा और अगर आएगा तो कितना आएगा और कब आएगा। ऐसे जो प्रश्न हैं वो हमारे मन में हर समय गोचर करते रहते हैं, एक तरीके से ट्रांजिट करते हैं, ऐसे ख्याल आते रहते हैं हमारे को कि इस महीने अगर रुका हुआ पैसा आ जाए या अगले महीने पैसा आएगा तो हम कुछ ये प्लान करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे। ये स्वाभाविक प्रक्रिया है। तो मैंने भी कुछ ऐसी कैलकुलेशन करी, कुछ ऐसा शोध किया जिसमें मैंने आपके लिए कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड निकाले हैं और ये टाइम पीरियड में अगर आप धन का लेन देन करते हैं, अपनी योजनाओं को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं तो आपको निश्चित तौर पर रिजल्ट मिलेगा और काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। इसलिए दोस्तों बहुत ध्यान के साथ, बारीकी के साथ आज की इस वीडियो को समझना जो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब कर्क राशि जिसके ऊपर शनि की ढैया का प्रभाव है और ये प्रभाव अभी पूरे वर्ष 2024 में आपके जीवन में रहेगा, तो आपको क्या सावधानियां बरतनी है उसके लिए तो मैंने एक वीडियो अलग से बनाया है जिसमें वर्षफल 2024 कर्क का बताया है, वो आप सुन सकते हैं, फेसबुक यूट्यूब पर अवेलेबल है। मैंने एक और वीडियो भी बनाया है जिसमें 15 बड़ी भविष्यवाणियां करी है मैंने कर्क राशि के लिए, वो भी आप सुन सकते हैं। इसी प्रकार से मैंने आज जो वीडियो बनाया है इसमें सिर्फ मैं पैसे की बात करूंगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने सब्सक्राइब फॉलो नहीं किया तो आप ज़रूर कर लीजिए ताकि सारी इन्फॉर्मेशन जल्दी आप तक पहुंच सके। अब बात करते हैं कि आखिर वर्ष की शुरुआत में जब स्टार्टिंग होगी तो आपके पास पैसे आने का कितना योग बन रहा है और कितना नहीं है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं और पूर्ण रूप से कह देना चाहता हूं कि आपको जो विशेष रूप से धन लाभ है वो जनवरी में, फरवरी में, मार्च और अप्रैल, यानी कि जो फर्स्ट 4 मंथ रहेंगे इनमें आपकी धन की स्थिति मजबूत होगी, आपके पास पैसा आएगा और काफ़ी बहुतायत मात्रा में आएगा, ऐसा आपकी राशि कहती है। जी हाँ दोस्तों, पहले 4 महीने काफ़ी महत्वपूर्ण है, एक महत्वपूर्ण निर्णायक रूप आपके जीवन में लेकर के आ रहे हैं। बात करना चाहता हूं आपसे नेक्स्ट राशि के, ये नेक्स्ट प्रेडिक्शन के बारे में, और वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी। इस प्रेडिक्शन में आपको कुछ सावधानियां भी हैं और कुछ पॉजिटिव साइन भी हैं। जैसे आपको आर्थिक रूप से धन लाभ होगा, 14 मार्च से लेकर के और 13 अप्रैल के बीच में विशेष रूप से, जी हाँ विशेष रूप से, क्योंकि सूर्य जिनके पास आपकी धन की जिम्मेदारी है वो भाग्य के घर में रहेंगे, यानी कि भाग्य के अनुरूप पैसा देने का कार्य करेंगे। पर सूर्य के साथ राहु की युति भी रहेगी, जिसके परिणाम स्वरूप सूर्य राहु का दोष भी बनेगा युति का। पिता के स्वास्थ्य को लेकर के अलर्ट रहना पड़ेगा, एजुकेशन में बाधा पहुंचेगी, पर जो पॉजिटिव साइन है वो मैंने आपको क्लियर कर दिया, और वो ये दिखाई दे रहा है कि आपको धन के रूप में भाग्य के माध्यम से पैसा आता हुआ पूर्णतः नजर आ रहा है। यदि मैं बात करूं और थर्ड नंबर पर इस डेट को आगे देखें क्या कुछ ऐसा है, तो मैं पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, और वो ये कि 13 अप्रैल रात को 9 बजे से लेकर के और 14 मई 2024 तक इस टाइम पीरियड में आपके सूर्य ग्रह पैसे को लेकर के आपके कर्म भाव पर रहेंगे, यानी कि उच्च के सूर्य का प्रभाव, साल में एक बार सूर्य उच्च का होता है तो उच्च कोटि का ही धन लाभ होगा, कोई छोटा मोटा धन लाभ नहीं होगा। उच्च कोटि का धन लाभ होने का बहुत सुंदर योग आपके लिए बन रहा है, ये भी मैं आपको पूर्ण रूप से आश्वस्त कर देना चाहता हूं। इसमें भी कोई किंतु परंतु और दो मत नहीं है, और बहुत ध्यान से बारीकी से आप इस बात को भी समझना जो मैंने आपको भी बताई है। बड़ा पैसा आएगा, अब कैसे मेहनत करनी है, कितनी करनी है, अब ये तो मैं आप ही पे छोड़ सकता हूं, आपके वर्क पर छोड़ सकता हूं कि कैसा काम आप करते हैं, पर पैसा आएगा ये कंफर्म है, क्योंकि साल में सूर्य एक बार उच्च के होंगे। इसके बाद अगर मैं बात करूं कि क्या कोई पैसा आने का योग बन रहा है विशेष रूप से, तो मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि दिनांक 16 जुलाई से और 16 अगस्त के बीच में ये एक टाइम भी ऐसा रहेगा जिसमें आपको अच्छा खासा धन लाभ होगा और काफ़ी बड़ी मात्रा में होगा, ऐसा आपकी राशि कह रही है और शुभ रूप में कह रही है, यानी कि परिस्थितियां बहुत पॉजिटिव बनेंगी, आनंददायक बनेंगी और इसमें किसी प्रकार का दो मत और किंतु परंतु नहीं है। यदि मैं आपसे बात करूं कि और कुछ ऐसा टाइम फ्रेम जिसमें आपको कुछ और बड़े लाभ प्राप्त हो सकते हैं, तो मैं ये कहूंगा 16 अगस्त से लेकर के और 16 सितंबर, जब सूर्य ग्रह स्वयं राशि के होकर के खुद धन के घर में आएंगे, बोलेंगे मेरे से पैसा ले लो, मेरे पास तो धन है, मैं तो पैसा ही देने देना चाहता हूं और तो मेरे पास कुछ है नहीं। तो ये टाइम एक ऐसा समय होगा जिसमें आप स्वयं, ऐसा नहीं कि किसी दूसरे के माध्यम से, आप खुद माध्यम बनोगे धन अर्जित करने का, आपके खुद की की हुई इन्वेस्टमेंट या कुछ ऐसे सिनेरियो बनेंगे कि आपको लगेगा कि ये तो अनएक्सपेक्टेड काम सा लग रहा था कि नहीं होगा और हो गया, यानी कि स्वयं राशि के सूर्य आपको धन देंगे। और जब उच्च के सूर्य हुए, मैंने पीछे भी बताया उच्च के सूर्य का टाइम, उस टाइम पीरियड में भी बड़ा पैसा आएगा आपके पास में। तो ये बहुत अच्छे साइन है, बहुत पॉजिटिव है। इसके अलावा एक आपको पैसा अकस्मात तरीके से आएगा, कोई शेयर बाजार से, लॉटरी से, संतान के माध्यम से, बुद्धि उन्नति के माध्यम से, और वो टाइम पीरियड रहेगा 16 नवंबर से लेकर के और 15 दिसंबर 2024 तक। ये एक महीना रहेगा ऐसा जिसमें आपकी उन्नति, आपको एजुकेशन में भी लाभ। खैर हमें फाइनेंस की बात करनी है तो बेसिकली फाइनेंशियल जो गेन है वो आपको काफ़ी बढ़ने लगेंगे, ऐसा आपकी राशि कहती है और बहुत शुभ रूप में कहती है। इसलिए दोस्तों इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए जो मैंने भी आपको बताई। अच्छे खासे बहुतायत मात्रा में आपको गेन होंगे, ये मैं आपसे बता देना चाहता हूँ। अब मैं कुछ और आपको एक विशेष समय बता रहा हूँ जिसमें आपको कर्म से, मेहनत से, या जिस भी काम में आप हैं, जहां आप कार्यरत हैं, या सरकारी नौकरी में या प्राइवेट सेक्टर में हैं, उस दिशा में भी आपको कुछ बड़ा लाभ होगा, ऐसा पत्री कहती है। और वो 1 जून से लेकर के और 12 जुलाई तक का समय रहेगा। इसको आप वेरी इंपॉर्टेंट भी लिख सकते हैं। इस टाइम पीरियड में आपको विशेष रूप से, क्योंकि खुद मंगल केंद्र त्रिकोण राजयोग और रुचक राजयोग बना करके आपके लिए अपना फल देना शुरू करेंगे, जो कि बहुत अच्छा होता है। ऐसे टाइम पीरियड में काफ़ी अच्छे लाभ हो जाया करते हैं। तो दोस्तों ये जितनी भी बातें मैंने अभी बताई ये सारी लिखने की हैं। नोट करने से आपको ये याद रहेगा कि आने वाले टाइम में ये ये चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव हैं, ये चीज़ें नहीं हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप भी अपनी Kundli बनवाना, दिखवाना, पूजा पाठ, रत्न या अच्छी क्वालिटी के रुद्राक्ष लेना चाहते हैं तो मुझे संपर्क कर सकते हैं। अभी आपसे इजाज़त चाहता हूँ। नमस्कार।